नमस्कार दोस्तों, जिसका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे वो वक्त आ गया है, यानी कि Ft Merit List निकल चुका है डिग्री कॉलेजेस के। अलग-अलग कॉलेजेस ने merit list पब्लिश कर दिया है अपने वेबसाइट पर। तो आइए इस वीडियो में हम देखते हैं कि अगर merit list चेक करना है किसी कॉलेज का तो कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें गूगल क्रोम ओपन करना होगा। गूगल क्रोम ओपन होने के बाद जिस कॉलेज का merit list चेक करना है उसका वेबसाइट हमें सर्च करना होगा। सपोज मुझे डालमिया कॉलेज का जो वेबसाइट है उस वेबसाइट पर देखना है कि merit list निकला है कि नहीं। यहाँ पे डालमिया मैंने टाइप किया, डालमिया कॉलेज टाइप करने के बाद एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर जाइए। लिंक पर जाने के बाद देखिए इस तरह से नोटिस आएगा। यहाँ पर देखिए ये नोटिस दिया हुआ है F Y B Com first merit list open and reserve category, F Y B Com first open merit list और रिजर्व कैटेगरी, दो लिंक यहाँ पर दिए हुए हैं। मैं फर्स्ट लिंक पर जाकर देख लेता हूँ कि merit list आया कि नहीं। देखिए ये merit list इस तरह से दिखेगा, यानी कि ये किसका merit list है, F Y B Com first merit list open category. यहाँ पर देखिए सीरियल नंबर दिया हुआ है, फुल नेम दिया हुआ है और ये एच एस सी का जो परसेंटेज है वो दिया हुआ है। डालमिया कॉलेज के merit list में जो हाईएस्ट परसेंटेज है वो है 87.50 और जो लोवेस्ट परसेंटेज है ओपन कैटेगरी यानी आउटसाइड के लिए वो है 67 परसेंटेज, यानी कि डालमिया कॉलेज में Ft Merit List क्लोज हुआ है 67% पे। ये तो डालमिया कॉलेज का merit list आपने देखा। अब सराफ कॉलेज का merit list हम देख लेते हैं। तो उसके लिए सराफ कॉलेज हमें सर्च करना होगा। सराफ कॉलेज सर्च करने के बाद उसका लिंक मिलेगा, उस लिंक पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही सराफ कॉलेज का वेबसाइट ओपन होगा आपको देखो यहां पर दिखेगा Ft Merit List, आप यहां पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद Ft Merit List का जो पीडीएफ फाइल है वो ओपन होगा। ओपन होने के बाद देखिए यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट लिस्ट आपको दिखेंगे Ft Merit List के लिए। आपने जो भी प्रोग्राम्स के लिए अप्लाई किया है उस प्रोग्राम पर जाकर आप क्लिक कीजिए और merit list में नाम चेक कीजिए। सपोज मैंने F Y B Com added पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद उसका पीडीएफ जो है वो ओपन होगा। ये देखिए उसका पीडीएफ फाइल जो है ओपन हो चुका है। इसका जो डेट है देखो डेट भी दिया है 29 जून 2022 और ये कब तक वैलिड रहेगा, 6 जुलाई 2022। अब इसमें जो हाईएस्ट परसेंटेज है वो है 94.83 और लोवेस्ट परसेंटेज एक बार देख लेते हैं। लोवेस्ट परसेंटेज है 67 परसेंटेज, यानी कि 67 परसेंटेज पे Ft Merit List जो है क्लोज हुआ है सराफ कॉलेज में। तो इस तरीके से हम कॉलेज के वेबसाइट पर जाकर merit list चेक कर सकते हैं। अगर आपने किसी कॉलेज का फॉर्म भरा है तो उनके वेबसाइट पे जाइए, कॉलेज के वेबसाइट पे जाने के बाद merit list का ऑप्शन कहाँ है वो ढूंढिए और वहाँ पर क्लिक करने के बाद एक merit list मिलेगा और उसमें देखिए कि आपका नाम आया है कि नहीं। अगर आपका नाम आया है तो आप एडमिशन के लिए आगे प्रोसेस कीजिए, लेकिन अगर आपका नाम नहीं आया तो आपको सेकंड merit list के लिए वेट करना पड़ेगा। तो इस तरीके से मैंने इस वीडियो में बताया कि Ft Merit List जो आउटसाइडर के लिए उसे वेबसाइट पर जाके, कॉलेज के वेबसाइट पर जाकर कैसे चेक करेंगे। अगर इस वीडियो से आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो तो अपने दोस्तों में ज़रूर से ज़रूर इसे शेयर कीजिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन उन्हें भी मिले। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ, अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।